हेलो दोस्तो आपका स्वागा तेक नाए वीडियो में आज किस वीडियो में आपको बताने वाँ लाँँ वीवो यहंडेड़ फाइब जी में किस तरह से आप इडगे बेक्ग्राउंड लाइटिंग आपके मोबाइल में सेटिंग कर सकते हैं नमस्कार दोस्तो मैं हूँ रोज जैस्वाल आप देखरो टेक्निकल आर्जेम आज किस वीडियो में आपको बताने वाँँ दोस्तो इडगे लाइट के बारे में जो आपके बेक्ग्राउंड में चारो तरफ से लाइट जलता है तो इसके लिए दोस्तो आपको यह अप्लिक जाएगा फुन ऻवले चारो आपको जाएगा शना का य मिल जाएगा इस ऑप्लाई करने कद यह हां पर दो ऑप्षन आयगा यह स्कृन पर देखना शुरू हो जाएगा आपको home screen and lock screen, दो option आएगा, दोनों में आप a light set कर सकते हैं, यहाँ पे दो option आगया, तो आपको दोनों में click करना है, ताकि आपके screen पे आपको दिखे जो आपका mobile का screen है, lock होने के बाद वहाँ पे show करें, आपको दोनों पे permission दे देना है, और दोनों पे set कर लेना है apply करके, औ पहला और दूसरा पर भी मैंने set कर लिया, और set करने के बाद screen पे आपको इस तरह का light जो फिलाल दिख रहा है, देखिए मेरे screen पे set हो गया है, और इस तरह का lighting चलना शुरू हो जाएगा, एड आता है तो एड को cut कर देना है, और आपके mobile पे हमेशा यह screen दिखेगा, जो ब open करते हैं, चलिए यह रहा application इसको open कर लिया, और back करते हैं, बेक करने के बाद यहां पे देख रहे हैं, 7 option है, 7 model से, आपके mobile के screen पे आप set कर सकते हो, इसमें से जो आपको select करना है, selector के set कर सकते हो, चलिए मैं दूसरा वाला select कर लिया हूँ, जो camera का option आता है, side वाला, तो इसपे apply कर दिया हूँ, apply करने के बाद यहां पे set का option आ रहा है, तो चलिए इसपे click करते हैं, और set करने का दो option आता है, home screen और lock screen, दोनों पे आपको क्या करना है, set कर लेना है, पहले पे फिर दूसरे पे, दोनों option पे click करके set कर लेना है, फिर आपको अपने mobile के screen पे इस तर से आगे आप इसको बन कर सकते हैं, अगर आपको नहीं पफंद है, फिलाल इसमें जितना option आ रहा है, वो सारा option आप अपने mobile के set कर सकते हो, set करके और चलिए अभी wallpaper में आगे, दूसरा option wallpaper का दिया है, live wallpaper यानि कि हर second में वो change होता रहेगा, उसका color, अलग-अलग design का जो भी wallpaper आप set करोगे, चलिए एक wallpaper को select करता हूं, पहला वाल जो wallpaper है, तो इसको अपने mobile में select करके इसको set करता हूं, चलिए आ जाते हैं पहले वाले पे और उसको click करते हैं, पहले वाले option पे, हमने click कर दिया, lock screen and home screen, दो option आता है, आपको दोनों पे set कर लेना है, मैं दोनों पे set कर रहा हूं, कि screen lock हो तो भी दिखाई दे, और screen चालू हो तो भी दिखाई दे, तो दोनों पे मैं यह वाला wallpaper जो live wallpaper है, हर second में change होता है, यहां पे add आया, तो add को cut कर देना है, फिलाल मैं add को cut कर दे रहा हूं, cut करने के बाद, आपको दिखाता हूं, मेरे screen पे इसको set कर के, फिलाल home screen and lock screen दोनों पे मैं इसको set कर दिया हूं, set होने के बाद, आपको दिखाता हूं, देखिए मेरे screen पे set हो गया है, और हर second change हो रहा है, आप देखते जाए, मैं 10-15 second रखता हूं, आप देख लिजे, अभी green हो गया, अभी blue हो रहा है, blue होने के बाद red होगा, इस त मज़ा आ जाएगा, क्या ही color है, तो यह application ने download कर लिजे, और फिर आप अपने mobile में इसको set कर सके, इसका फाइदा उटा सकते हैं, दोस्तों यह video कैसा लगा, comment करके जरूर बताइए, video अच्छा लगा तो like कीजे, channel को subscribe कीजे और share कीजे, दोस्तों मिलते हैं आपको next